साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए MPPSC 2020 और 2021 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण आपका टॉपिक है unit 9 का ई गवर्नेंस। तो ई गवर्नेंस से किस तरह के प्रश्न जो है आपकी परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं, उन सारे प्रश्नों को आज कवर किया जाएगा। यानी कि इसमें आपके मध्य प्रदेश गवर्नेंस के भी प्रश्न होंगे, करंट अफेयर के जो भी गवर्नेंस के प्रश्न बने हैं वो भी बने हैं, बताए जाएंगे, और जो ट्रेडिशनल प्रश्न बनते हैं ई गवर्नेंस के वो भी आपको कराए जाएंगे। तो कॉम्बो क्लास होगी आपकी, practice set नंबर वन है। इससे पहले हम कई practice set जो है unit 9 के जारी कर चुके हैं, अपलोड कर चुके हैं, लेकिन हमने यहाँ से फिर से एक नई शुरुआत की है आपके लिए, practice set लेकर के आए हैं। वो सारे जो प्रश्न थे वो काफ़ी डिटेल में जानकारी के साथ में पूरी वहाँ पर प्रश्न कराए गए थे। यहाँ पर आपके लिए practice set हम लेकर के आए हैं। तो आपकी कितनी ज़्यादा तैयारी है, कितनी अच्छी तैयारी है, आप अपने आप को यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं, आगाज करते हैं पहले प्रश्न का। साथ ही साथ आपको बता दें, अगर आपको इस जो practice set लेकर के हम आ रहे हैं, अगर इसकी pdf चाहिए होगी तो आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा। आप टेलीग्राम ऐप पर जाइए, वहां पर सर्च कीजिए Success Junction, हमारा लोगो आपको देखने को मिल जाएगा। वहां से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर आपको इसकी सारी pdf और पुरानी जितनी भी वीडियो हमने हर एक यूनिट की आपके लिए अपलोड की है वो सारी वीडियो भी आपको देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, बाकी वीडियो देखने के लिए आप चैनल के अंदर भी विजिट कर सकते हैं, अलग अलग प्लेलिस्ट बना दी गई है हर एक यूनिट के लिए। चलिए शुरुआत करते हैं, पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए, तो पहला प्रश्न करंट अफेयर का है आपके लिए। देखिए, अभी हाल ही में जारी चांडलर गुड गवर्नेंस इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? और इंडेक्स वाले प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। ऑप्शन ए है पचासवां, ऑप्शन बी है उनचासवां, ऑप्शन सी अड़तालीसवां या फिर ऑप्शन नंबर डी है बयालीसवां। तो भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है अभी हाल ही में 2021 में चांडलर गुड गवर्नेंस यहाँ पर इंडेक्स जारी की गई है। चलिए आंसर देख लेते हैं। तो सही आंसर बी यानी कि उनचासवां स्थान भारत को प्राप्त हुआ है। चलिए आपको इस प्रश्न के बारे में कुछ जानकारी देते हैं। देखिए, तो अभी हाल ही में चांडलर सुशासन सूचकांक सिंगापुर में चांडलर इंडेक्स जारी किया गया है। तो कहां से जारी किया गया है? सिंगापुर से ये जारी किया गया है, जिसमें भारत को 104 देशों की सूची में उनचासवां स्थान प्राप्त हुआ। यानी कुल मिलाकर के इसमें 104 देश हैं और भारत को उनचासवां स्थान प्राप्त हुआ है गुड गवर्नेंस इंडेक्स में। ठीक है, यह सूचकांक सात चीज़ों को देख करके बनाया जाता है। कौन कौन सी वे चीज़ें हैं? तो देखिए, नेतृत्व और दूरदर्शिता, मजबूत संसाधन, मजबूत कानून, आकर्षक बाजार स्थान, वित्तीय प्रबंधन और लोगों की वृद्धि, वैश्विक प्रभाव और प्रतिष्ठा के आधार पर ये जो है सात चीज़ों को देख करके इंडेक्स बनाई जाती है, जिसमें भारत को उनचासवां स्थान मिला है 104 देशों की सूची में। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण जानकारी थी इस प्रश्न से संबंधित। अब चलिए चलते हैं प्रश्न नंबर दो की ओर। आइए देखते हैं प्रश्न नंबर दो आपसे क्या पूछ रहा है। देखिए प्रश्न नंबर दो, देखिए तो भारत में गुड गवर्नेंस डे कब मनाया जाता है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, स्पेशली एमपी की दृष्टि से तो और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो देखिए 25 नवंबर, 25 दिसंबर, 23 जनवरी या फिर 28 जनवरी। तो बताइए कब मनाया जाता है भारत में गुड गवर्नेंस डे? तो चलिए इसका आंसर देख लेते हैं।
सही आंसर है बी, यानी कि 25 दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है। अब 25 दिसंबर को ही क्यों मनाया जाता है वो भी आपको बता देते हैं। तो गुड गवर्नेंस डे, जिसे राष्ट्रीय सुशासन दिवस भी कहते हैं, प्रतिवर्ष 25 दिसंबर को मनाया जाता है। भारत के पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस को गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है। और जब से ये मनाना प्रारंभ हुआ है उसी समय जो है ग्वालियर से एक ट्रेन चालू की गई थी, सुशासन एक्सप्रेस। और सेम यही प्रश्न जो है व्यापम ने उसमें पूछ लिया था, शायद पटवारी का एग्जाम था, उसमें पूछा गया था कि सुशासन एक्सप्रेस जो है वो किसकी याद में चलाई जा रही है, तो वो भी अटल बिहारी वाजपेयी की याद में सुशासन एक्सप्रेस चलाई जा रही है, जो कि ग्वालियर से प्रतिदिन चलती है। आपको याद रखना है। जो एक्स्ट्रा फैक्ट भी मिलते जा रहे हैं उनको भी आप नोट डाउन करते चलिए, आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो सकते हैं, क्योंकि ये सुशासन एक्सप्रेस मध्य प्रदेश से संबंधित है तो आपके लिए और भी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर तीन की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर तीन, इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से शासन का संचालन करना क्या कहलाता है? व्यवस्थित शासन, ई गवर्नेंस, ऑटोमेटिक गवर्नेंस या फिर डिजिटल गवर्नेंस। तो चलिए आंसर देख लेते हैं इसका। सही आंसर यानी कि ई गवर्नेंस कहलाता है। यानी कुल मिलाकर के ई गवर्नेंस की जो परिभाषा है, दो लाइन वाली सिंपल परिभाषा, वही आपसे पूछ ली है। देखिए तो सरकारी सूचना एवं सेवाएं प्रदान करने के लिए संचार एवं सूचना प्रौद्योगिकी का संबंधित प्रयोग ही जो है वो क्या कहलाता है, ई गवर्नेंस कहलाता है। यानी कि सारी चीज़ें आपको डिजिटल माध्यम से उपलब्ध कराई जा रही हैं, सारी गवर्नमेंट वाली चीज़ें आपको डिजिटल माध्यम से उपलब्ध कराई जा रही हैं, तो इसी को क्या कहते हैं, इसी को ई गवर्नेंस कहते हैं। ठीक है, तो ई गवर्नेंस की एक तरह से ये एक परिभाषा हो गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर चार की ओर चलते हैं। देखिए स्मार्ट में एम का अर्थ क्या है, और ऐसे प्रश्न कई बार आपसे पूछे जाते हैं, किसी का फुल फॉर्म दिया रहता है उसमें से एक शब्द का पूछ लेते हैं। जैसे नीति आयोग में कई बार प्रश्न आया हुआ है कि एन का फुल फॉर्म क्या है, टी का फुल फॉर्म क्या है, आई का फुल फॉर्म क्या है, कई बार एनटीपीसी में पूछा है। तो आपकी जो ई गवर्नेंस है इसमें स्मार्ट का अर्थ क्या है, इसमें से आपसे एक शब्द पूछ लिया गया एम, लेकिन हम आपको स्मार्ट का पूरा फुल फॉर्म बताएंगे और एक एक अक्षर का मतलब बताएंगे कि क्या अर्थ है। चलिए पहले एम का अर्थ पता कर लेते हैं। ऑप्शन है ट्रांसफॉर्मिंग, ऑप्शन बी है मैनेजमेंट, ऑप्शन सी है मोरल, या फिर ऑप्शन नंबर डी है मोशन। तो क्या फुल फॉर्म होगा एम का, आइए देखते हैं। सही आंसर सी, यानी कि एम का अर्थ यहां पर मोरल है। तो चलिए पूरे शब्दों की अपन जानकारी ले लेते हैं। देखिए स्मार्ट गवर्नमेंट गवर्नेंस में एम का अर्थ मॉडल मॉरल है, ठीक है, अर्थात नैतिक है। मॉरल का अर्थ क्या होता है, नैतिक होता है, ठीक है। अब देखिए एस का अर्थ क्या है, एस का अर्थ है सिंपल, एम का अर्थ है मॉरल, ए का अर्थ है अकाउंटेबल, आर का अर्थ है रिस्पॉन्सिव और टी का अर्थ है ट्रांसपेरेंट। तो ये जितने भी शब्द दिए हैं इन सारे शब्दों का फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए। यहाँ पर मॉडल नहीं है, ध्यान रखिएगा, यहाँ पर मॉरल है, ठीक है, याद रखिएगा। एस माने सिंपल, एम माने मॉरल, ए माने अकाउंटेबल, आर माने रिस्पॉन्सिव और टी माने ट्रांसपेरेंट, ठीक है। तो ये पूरा फुल फॉर्म हो गया। हर एक प्रश्न का आपको यहाँ पर डिटेल में इसीलिए जानकारी दी जा रही है कि कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। यहाँ पर एम पूछ लिया है, हो सकता है परीक्षा में एस पूछ ले या फिर टी पूछ ले, तो पूरा आपको कवर करते हुए चलना है। हर एक आयाम से हर एक प्रश्न की जानकारी आपको देते हुए आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए तो प्रश्न नंबर पाँच, भारत में न्यायालयों को सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी से जोड़ने के लिए किस योजना की शुरुआत की गई है? ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए है ई कोर्ट, ऑप्शन बी है ई अदालत, ऑप्शन सी है ई लोक सेवक, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो चलिए आंसर देख लेते हैं कि भारत की जो भी कोर्ट है उन कोर्ट को डिजिटल करने के लिए कौन सी योजना की शुरुआत की गई है। देखिए सही आंसर है ए, यानी कि ई कोर्ट की शुरुआत की गई है। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो भारत में न्यायालयों को डिजिटल करने के लिए ई कोर्ट परियोजना की शुरुआत की गई। इस योजना के माध्यम से 2927 अदालतों को high speed wide area network से जोड़ा जा चुका है, डब्ल्यू ए एन यानी कि वैन से जोड़ा जा चुका है 2927 अदालतों को, ठीक है। और ये योजना कौन सी शुरू की गई थी? तो ई कोर्ट नाम की योजना शुरू की गई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए और ये प्रश्न आपको पसंद आ रहे हों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करते हुए जरूर चलिएगा। प्रश्न नंबर छह है, केंद्रीय सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री श्री रविशंकर प्रसाद ने उमंग एप्लीकेशन का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण कब लॉन्च किया है? ये भी आपका करंट अफेयर का प्रश्न है। देखिए 2020 के करंट अफेयर आपसे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। और मतलब 2020 के जितने भी आपके ई गवर्नेंस वाले करंट अफेयर होंगे वो ज़्यादातर 2020 से ही आपको देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। तो ये 2020 में लॉन्च की गई थी परियोजना। आइए देखते हैं, बाईस दिसंबर दो हज़ार बीस या फिर ऑप्शन नंबर बी है तेईस नवंबर दो हज़ार बीस, ऑप्शन नंबर सी अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बीस या फिर ऑप्शन नंबर डी है तीन मार्च 2021। तो चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी यानी कि 23 नवंबर 2020 को रविशंकर प्रसाद ने उमंग एप्लीकेशन का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण लॉन्च किया। अंतर्राष्ट्रीय का मतलब अब ये पूरे विश्व में काम करेगा, तो कहां कहां पर काम कर रहा है फिलहाल में, आइए देख लेते हैं। देखिए तो 30 नवंबर 2020 को केंद्रीय सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री श्री रविशंकर प्रसाद ने उमंग एप्लीकेशन का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण लॉन्च किया। अभी कहां कहां पर काम कर रहा है ये पूछा जा सकता है आपसे। तो UK, US, Australia, Canada, Netherland, UAE, Singapore और न्यूजीलैंड, इतनी जगह पर जो है उमंग एप्लीकेशन का अंतर्राष्ट्रीय संस्करण यहाँ पर लॉन्च किया गया है। आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन से देश में उमंग का फुल उमंग जो है इसका अंतर्राष्ट्रीय संस्करण काम नहीं कर रहा है, और इनमें से कोई मतलब तीन ऑप्शन इनमें से दिए होंगे और एक ऑप्शन अलग से दिया होगा, तो आपसे ऐसे भी प्रश्न बन सकते हैं, ठीक है। कथन वाले प्रश्न इसमें से ही बन सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए और ये उमंग तीन साल पूरे होने पर इसका अंतर्राष्ट्रीय संस्करण जारी किया गया, यह भी आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। प्रश्न नंबर सात, सी विजिल ऐप किसके द्वारा जारी किया गया? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश चुनाव आयोग, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश भारतीय निर्वाचन आयोग, ऑप्शन नंबर सी है रक्षा विभाग, या फिर ऑप्शन नंबर डी है शहरी एवं ग्रामीण विकास। तो बताइए किसके द्वारा सी विजिल ऐप यहाँ पर लॉन्च किया गया है? चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि भारतीय निर्वाचन आयोग के द्वारा सी विजिल ऐप लॉन्च किया गया है। चलिए पूरी जानकारी आपको दे देते हैं इस प्रश्न के बारे में। तो देखिए, निर्वाचन में पारदर्शिता एवं राजनीतिक दलों को आचार संहिता का पालन करवाने के लिए सी विजिल ऐप जो है वो भारतीय निर्वाचन आयोग के द्वारा जारी किया गया है। यानी कि निर्वाचन में पारदर्शिता होगी और जो भी राजनीतिक दल हैं वो लोग आचार संहिता का सही से यहाँ पर पालन कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं, उसकी जानकारी चुनाव आयोग के पास सी विजिल ऐप के माध्यम से पहुँचती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर आठ, प्रश्न नंबर आठ है, विश्व में सबसे पहले ई गवर्नेंस का प्रयोग कहां पर किया गया था? ऑप्शन ए है ब्रिटेन, ऑप्शन बी है अमेरिका, ऑप्शन सी है भारत, ऑप्शन नंबर डी है सऊदी अरब। तो हम आपके हिस्ट्री वाले जो प्रश्न है ना, ई गवर्नेंस की हिस्ट्री, वहां से भी प्रश्न उठा रहे हैं, करंट के भी प्रश्न उठा रहे हैं, और जो आपका ट्रेडिशनल प्रश्न होते हैं जो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं उन प्रश्नों को भी उठा रहे हैं। तो हर एक लेवल से हम आपकी तैयारी करा रहे हैं और ऐसा हम हर एक यूनिट की practice set में करते हैं, ठीक है। हर एक आयाम को कवर करते हुए हम आपके लिए practice set लेकर के आते हैं। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जितने ही practice set आ रहे हैं, जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर लेंगे, जितनी अच्छी प्रैक्टिस कर लेंगे, उतना आप दूसरों से आगे निकल जाएंगे और आपके चांसेस बढ़ जाएंगे mppsc 2020 और 2021 में सिलेक्शन लेने की। तो अगर सिलेक्शन लेना है तो तैयारी करते रहिए, लगातार प्रैक्टिस करते रहिए, सारी practice set लगा लीजिए। आप चैनल के अंदर जाकर के देखेंगे तो सारे practice set आपको देखने को मिल जाएंगे। लगभग हम कुछ नहीं तो कम से कम दो से ढाई सौ practice set हम अपलोड कर चुके हैं सभी यूनिट को मिलाकर के, पाँच unit five, unit six, seven, eight, ten, इन सबको मिलाकर के लगभग दो ढाई सौ हम practice set अपलोड कर चुके हैं, ठीक है। तो आपको जाकर के जरूर चेक करना है। देखिए तो ऑप्शन ए है Britain, option B America, option C Bharat, option number D है सऊदी अरब। चलिए देख लेते हैं सबसे पहले ई गवर्नेंस का प्रयोग कहां पर किया गया था। देखिए सही आंसर बी, यानी कि सबसे पहले अमेरिका में ई गवर्नेंस का प्रयोग किया गया था। तो आइए देखते हैं पूरी जानकारी। तो उन्नीस सौ उनहत्तर में अमेरिका के रक्षा विभाग के कंप्यूटरों को लोकल एरिया नेटवर्क के माध्यम से जोड़ा गया और पहली बार विश्व में ई गवर्नेंस का प्रयोग किया गया, ठीक है। तो अमेरिका का जो रक्षा विभाग था उसने उन्नीस सौ उनहत्तर में अपने कंप्यूटरों को जो है लोकल एरिया नेटवर्क यानी कि लैन के द्वारा जोड़ा और यहीं से शुरुआत हुई ई गवर्नेंस की, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर नौ की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर नौ, अप्रैल 2020 में कोविड इंडिया सेवा प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया गया, ठीक है। ये जितने भी नए नए ऐप्स लॉन्च किए जा रहे हैं ये सारे आपके लिए महत्वपूर्ण है। देखिए ऑप्शन है श्री नरेंद्र मोदी, ऑप्शन बी है श्री अमित शाह, ऑप्शन सी है doctor Harshvardhan, option number D है श्री पीयूष गोयल। तो चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि डॉक्टर हर्षवर्धन के द्वारा कोविड इंडिया ऐप जो है वो लॉन्च किया गया। देखिए पूरी जानकारी। तो 22 अप्रैल 2020 को केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोविड इंडिया सेवा प्लेटफॉर्म लॉन्च किया। यह मंच नागरिकों और सरकार के बीच संचार का एक चैनल प्रदान करने के लिए स्थापित एक संवादात्मक माध्यम है। मतलब कि सरकार से आप डायरेक्ट मतलब कंट्रोल कर सकते हैं, मतलब कंट्रोल नहीं, मतलब सरकार से डायरेक्ट जो है संचार अपन कर सकते हैं इस ऐप के माध्यम से, ठीक है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है, जैसे कई जगह पर आपने देखा भी होगा मुख्यमंत्री सेवा ऐप लॉन्च किया गया है कि अगर मध्य प्रदेश में आपको कोई परेशानी होती है तो आप सीधे मुख्यमंत्री सेवा ऐप पर कॉल कर सकते हैं या फिर वहाँ पर आप मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, फिर उसकी अपने स्तर पर कार्रवाई होती है। तो वो सब इसी माध्यम से शुरुआत किया जा रहा है। ई गवर्नेंस का बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर दस, मध्य प्रदेश सरकार द्वारा निर्वाचन में पारदर्शिता लाने के लिए कौन सा ऐप बनाया गया है? तो सी विजिल तो आपको पता चल गया, भारत सरकार ने यहाँ पर लॉन्च किया है, लेकिन मध्य प्रदेश सरकार ने भी चुनाव आयोग में यहाँ पर कुछ लॉन्च किया है, कोई ऐप लॉन्च किया है जिसके माध्यम से चुनावों को पारदर्श पारदर्शी माध्यम से कराया जा सके। तो चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा कौन सा ऐप यहाँ पर लॉन्च किया गया है। देखिए ऑप्शन ए है ट्रैफिक कंट्रोलर, ऑप्शन बी है सी विजिल, ऑप्शन सी है चुनाव, या फिर ऑप्शन नंबर डी है वोट ऐप। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि चुनाव नाम का ऐप मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा जारी किया गया है निर्वाचन में पारदर्शिता लाने के लिए। देखिए तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा निर्वाचन में पारदर्शिता लाने के लिए चुनाव नाम का ऐप जारी किया गया। इसके माध्यम से आरटीआई एवं आचार संहिता के सही प्रयोग के बारे में चुनाव आयोग को समय समय पर जानकारी प्राप्त होती रहेगी। ठीक है, वही काम जो सी विजिल कर रहा था भारत सरकार के लिए, वही काम चुनाव ऐप जो है वो मध्य प्रदेश सरकार के लिए करेगा। ठीक है, देखिए बाकी हम आपको बता दें, रोज डेली सुबह साढ़े सात बजे हम आपके लिए डेली करंट अफेयर लेकर के आते हैं, जिसमें कि हम आपके लिए current affair, MP current affair, static GK और रिवीजन, ये चार चीज़ें करवाते हैं। यानी लगभग बीस से बाईस प्रश्न आपके हम क्लियर करवा देते हैं। स्टैटिक जीके के प्रश्नों को भी कवर करते हैं, क्योंकि आपकी परीक्षा में स्टैटिक जीके के प्रश्न भी बहुत ज़्यादा मात्रा में पूछे जाते हैं। और डेली करंट अफेयर में जो भी नई नई चीज़ें हो रही हैं, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में हो रही हैं, चाहे ई कॉमर्स में हो रही है, ई गवर्नेंस में हो रही हैं, तो सारी चीज़ों को हम वहाँ पर कवर करते हैं। ठीक है, तो आपके इस यूनिट एट जो है, जिसमें करंट अफेयर पूछी जाती है, उसके लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। रोज सुबह साढ़े सात बजे हम आपके लिए लेकर के आ जाते हैं। आज भी हमने अपलोड किया है, जाकर के जरूर देखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। मध्य प्रदेश करंट अफेयर के भी प्रश्न उसमें देखने को मिल जाएंगे, स्पोर्ट्स करंट अफेयर के प्रश्न देखने को मिल जाएंगे, और डेली करंट अफेयर साथ ही साथ में स्टैटिक जीके और रिवीजन भी आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो एक बेहतरीन तैयारी अगर आपको करनी है, अगर आपको ये आपने सोच ही लिया कि हमको सिलेक्शन लेना ही लेना है, तो ये करंट अफेयर की क्लास जरूर यहाँ पर कवर करते चलिए, क्योंकि आगे और भी एग्जाम आने वाले हैं। एमपी पुलिस है, एमपीएसआई है, एमपी पटवारी है और आपका लेबर इंस्पेक्टर है, बहुत सारे एग्जाम आने वाले हैं, वहाँ पर आपको ये करंट अफेयर बहुत ज़्यादा फायदा देने वाली है। ठीक है, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि डेली हम आपके लिए ऐसे ही practice set और रोज सुबह साढ़े सात बजे करंट अफेयर की वीडियो लेकर के आते रहते हैं। टेलीग्राम ऐप जरूर ज्वाइन कर लीजिए। जल्द ही मिलते हैं कल सुबह साढ़े सात बजे करंट अफेयर वाली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।